बेटा ये देखिए, फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो जिससे हमें मलेरिया होता है, जो कि काफ़ी खतरनाक बीमारी है। नेक्स्ट है, आपके ये कुछ डिजीज के नेम दे रखे हैं, tuberculosis, measles, chicken pox, polio, cholera, typhoid, hepatitis A, malaria. ये इनसे होते हैं। ट्रांसमिशन, ये हमारे बॉडी तक कैसे आते हैं और हमें क्या बचाव करना चाहिए, ये सबको आना चाहिए। नेक्स्ट है, microorganism से फ़ूड पॉइजन होती है। फ़ूड पॉइजन मतलब खाने का जहर बन जाना। यदि हमने जो फ़ूड खाया है और उसमें microorganism हो चुके हैं तो वो हमारे स्टमक में जाकर हमें बीमार करता है। नेक्स्ट है, microorganism एनिमल्स में भी बीमारी करते हैं, यहाँ तक कि प्लांट में भी। तो ये आपके प्लांट डिजीज है, microorganism है और ट्रांसमिशन है। ओके, नेक्स्ट है फ़ूड प्रिजर्वेशन। फ़ूड को प्रिजर्व रखने के लिए, कई समय तक सुरक्षित रखने के लिए भी हम क्या करते हैं, फ़ूड को सुरक्षित रखने के लिए हम कुछ ऐसा काम करते हैं जिससे हमारा फ़ूड प्रिजर्व रहे। तो वो काम, वो वर्क क्या है, वो क्या मेथड है जिससे हम अपने खाने को बचा सकते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक है फ़ूड प्रिजर्वेशन। फ़ूड प्रिजर्वेशन में फ़र्स्ट है केमिकल मेथड। केमिकल्स के द्वारा खाने को प्रिजर्व करना, कॉमन साल्ट के द्वारा, शुगर के द्वारा, ऑयल ऑफ़ विनेगर के द्वारा। आपकी मम्मियाँ इस टाइम कैरी का अचार डाल रहे तो उसमें तेल की मात्रा अधिक है, क्योंकि उस तेल से वो कई सालों तक प्रिजर्व रहेगा। विनेगर से वो खट्टा होकर कई साल तक प्रिजर्व रहेगा। फिर है हीट और कोल्ड ट्रीटमेंट के द्वारा फ़ूड प्रिजर्वेशन। पॉस्चराइजेशन, किसी भी चीज को तेज गर्म कर कर, बॉईल कर कर, ठंडा कर कर रखने से वाली प्रोसेस को पॉस्चराइजेशन कहते हैं। जैसे आपकी मम्मी दूध उबालती है, उबालने के उबाल कर ठंडा रख करती है, इसका मतलब ये कौन सी प्रोसेस है, पॉस्चराइजेशन। नेक्स्ट है स्टोरेज और पैकिंग। हम अपने ड्राई फ्रूट्स और वेजिटेबल को ऐसे स्टोर कर सकते हैं कि जैसे वो कई समय तक प्रिजर्व रहे, जैसे आप एयर टाइट बॉक्स का यूज करते हैं। नाइट्रोजन साइकिल, नाइट्रोजन साइकिल क्या है?